नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूं और बात करेंगे वायु जो समुद्री तूफान है उसकी, कि यदि वो आता है, जैसा कि तेरह जून को संभावना जताई जा रही है कि गुजरात में 120 से 135 किलोमीटर की रफ्तार से वो आएगा, उसको लेकर के केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार ने बहुत सारे एहतियाती कदम उठाए हैं। मछुआरों को वहाँ से अलग कर दिया गया है। बहुत ज़्यादा इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा क्योंकि उसकी स्पीड काफ़ी कम है। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि यदि ये स्थिति को संभाल भी लिया गया तो इसका ओवरऑल वातावरण पे आ, या मानसून पे क्या असर पड़ेगा। तो सबसे बड़ा जो साइड इफेक्ट होने वाला है वो उत्तर भारत पे होने वाला है कि ऑलरेडी केरल में इस बार मानसून एक हफ्ते की देरी से आया है और उत्तर भारत में जो आ, उस उस देरी का सीधा असर उत्तर भारत पे भी होता है क्योंकि एक महीने बाद उत्तर भारत में आता है, तो वो मानसून जो है एक हफ्ते देरी से और ज़्यादा वो टल जाएगा। ये तो हुई बात जो एक हफ्ते की देरी चल रही है मानसून की उसकी। लेकिन इस वायु का क्या असर होगा? इस वायु का ये असर होगा कि ये जो है नमी को सोखता है, जिसकी वजह से आ, मानसून क्रिएशन में काफ़ी मदद मिलती है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में एक अर्थ साइंस डिपार्टमेंट है, उसने खुद ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी है कि इसका क्या असर होने वाला है। देखिए, ये कह रहा है कि while Vayu is unlikely to result in widespread destruction, it is a cause of concern as it is likely to halt the northward progression of the monsoon for a few days by sucking all the moisture from the monsoon wind towards itself. यानी कि वो उसमें जो मॉइस्चर होगा मानसून के जिससे क्रिएट होता है उसको ये सक करता है, तो इसका जो है सीधा सीधा असर होने वाला है उत्तर भारत पे। तो ये पहले से एक हफ्ते की मानसून की देरी है और फिर इसकी वजह से जब वो मॉइस्चर को सक करेगा तो और देरी होगी। तो यदि इस तरह से पंद्रह दिन बीस दिन की भी देरी हो जाती है तो उससे फिर हाहाकार मच जाएगा, क्योंकि अभी से इतनी गर्मी पड़ रही है कि पानी को लेकर के और बारिश को लेकर के सब लोगों की आ, एक तरह से आ, लोगों को पानी चाहिए और बारिश को लेकर के सबकी नज़रें जो है आसमान की तरफ लगी है। और इसका असर, बारिश का सीधा असर खरीफ फसलों से भी, खरीफ फसलों से होता है। तो यदि खरीफ फसल की बुआई में देरी होती है तो फिर उधर जाकर के लेट होगा। यानी कि ये पूरी साइकिल और जो चेन बनी हुई है मनुष्य के जीवन पे कितना असर पड़ता है मानसून का, कि फसल प्रभावित होगी, आम आदमी प्रभावित होगा। और इस तरह से बेशक वायु की स्पीड जो है कम है फनी के मुकाबले में, लेकिन वो मानसून को प्रभावित कर देगा। और इसको लेकर के सरकार चिंतित है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ जो है, अर्थ एंड साइंस जो है वो चिंतित है और सब लोग चिंतित है। अब देखते हैं कि असल में इसका कितना असर होता है। पहले तो सबकी प्रायोरिटी ये है कि जब ये तेरह जून को गुजरात में आता है तो उससे कैसे निपटा जाए और बाद में उत्तर भारत को ये कितना कैसे प्रभावित करता है। लेकिन एक बात तय है कि इससे मानसून में देरी हो सकती है। हम इस खबर पर नज़र बनाए हुए हैं, जो इसमें और अपडेट होगा आपको अपडेट कराते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।